गाइस देखो, आईफोन जब से लॉन्च हुए तब से चारों तरफ हम एप्पल की बातें कर रहे हैं। iPhone 15 में ये है, 15 प्रो में ये, प्रो मैक्स में इतना, ये प्राइस पे आ गया, ये कलर में आ गया, टाइटेनियम का बन गया, मतलब बहुत सारी बातें चारों तरफ आईफोन की हो रही है। और एक और बात हो रही है वो ये कि फोन्स इंडिया में बने हैं इस बार iPhone 15 और 15 प्लस। आज आप इस वीडियो को देखते रहिए और मैं आपसे बात करने वाला हूं भैया चारों तरफ जो कुछ अफवाहें फैल रही हैं स्पेशली चाइना में, उसके बारे में कि आखिर इंडिया में बने हुए फोन्स में ऐसा वैसा पता नहीं कैसा कैसा। आप लाइक और शेयर करते हुए आगे देखो इस वीडियो को और हम पता लगाते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है और कैसे ऑनलाइन काइंड ऑफ एक तरीके से कोनो मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की कोशिश कर रहा है चाइना इन्हीं आईफोन्स को लेके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। देखो, इस बात में कोई डाउट नहीं है कि Made In India जो है उसके चलते हमने देखा है कि कैसे दुनिया भर की बड़ी बड़ी कंपनीज इंडिया में आके अपनी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर रही है। You know, सैमसंग की सबसे बड़ी फैक्ट्री इंडिया में है, या हम बात करते हैं एप्पल की, तो एप्पल कितने सालों से इंडिया में अपने आईफोन्स बनाते जा रहे हैं। और इस बार पहली बार ऐसा हो गया कि लॉन्च के टाइम पे जो फोन्स मार्केट में निकले ये Made in India, मतलब नो नॉर्मली होता है कि लॉन्च पे जो है वो फोन बाहर से बन के आ रहे हैं और इंडिया में बनते बनते थोड़ा सा दो चार महीने का डिले हो जाता है। बट इस बार अगर आप बॉक्सेस में देखते हो ना, लिखा है clearly country of origin India, and it's such a proud moment यार। मतलब iPhone 15, 15 प्लस जो है वो इंडिया में बन रहे हैं। बट चाइना में क्या चल रहा है ना, चाइना में देखो दो चीजें चल रही हैं। एक तो ये कि तैयारी चल रही है डुप्लीकेट बनाने की, आपको पता है अभी थोड़ी देर बाद मार्केट में जो है वो duplicate iPhone 15, 15 pro plus you know सब आ जाएंगे मार्केट में। तो एक तरफ तो वो वाले काम चल रहे हैं और दूसरी तरफ ये एक एजेंडा चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर जहां पे इंडिया को कहीं ना कहीं जो है वो एक गलत लाइट में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और मैसेजिंग जा रही है कि भैया जो इंडिया में आईफोन्स बन रहे हैं ना वो वो क्वालिटी के नहीं है, मतलब you know they are not of good quality और मतलब यहाँ पे से इंडियन करी की स्मेल आ रही है और मतलब कौन यार, कोई कोई लॉजिक है इस बात का? भाई एप्पल के लिए जो फोन्स बनाता है फॉक्सकॉन, अब फॉक्सकॉन के स्टैंडर्ड्स हैं जो एप्पल देता है और जो उनको you know मीट करने होते हैं। अब वो फ़ोन चाहे बनाए you know India में, चाहे बनाए फ्रांस में, चाहे बनाए चाइना में, चाहे वियतनाम में, दुनिया में जहां मर्जी you know मैन्युफैक्चरिंग हो, it will go through that standard, it will go through that protocol. मतलब हम समझते हैं कि भाई चाइना को बुरा लग रहा है कि इंडिया जो है वो अभी एप्पल का फोकस बन चुका है और कैसे अभी आईफोन्स के अलावा और फ्यूचर में हम देखेंगे कि you know मैक्स हो या आईपैड्स वगैरह हो, वो भी चाइना पे डिपेंडेंसी अभी एप्पल अपनी कम करना चाहता है और India because it's such a trusted partner, India में आके वो अपना सेटअप लगाना चाहता है।
जली ना, तेरी भी जली ना।
चाइना की जो जलन है इसके चलते आप इंटरनेट पे हो सकता है पढ़ें कि iPhone 15 made in India is not good quality वगैरह वगैरह, मतलब शायद आपको ये चीज़ सामने आए तो I am just letting you know कि ऐसा कुछ भी नहीं है गाइज। ये जो दोनों फोन्स हैं they behave like you know any other iPhone for that matter, दोनों के दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉट इवन वन परसेंट। मतलब भाई दैट स्टैंडर्ड जो भी एप्पल ने दिया है इट हैज़ बीन मेट, तभी तो फोन बन के निकले फैक्ट्री से बाहर। और इंडिया में हमारे पास में इतने अच्छे टैलेंटेड you know लोग हैं जो इन फोन्स को बना रहे हैं, हमारे अपने इंडियन भाई बहन जो इन फोन्स को बना रहे हैं, विच इज़ वेरी गुड। तो यहाँ पे there is no doubt about the quality of phones, ये डेफिनेटली परफेक्ट है एज आप एक्सपेक्ट करें किसी भी आईफोन से। तो चाइना वाला जो पूरा एजेंडा है भैया, ये केवल इंटरनेट के ऊपर थोड़ा सा हवाबाजी के लिए चल रहा है, ऐसा प्लीज़ बिलीव मत करना। और मजे की बात वो तो वही है जहाँ पे अभी <laughs> काम चल रहा है, इनफैक्ट मार्केट में क्या पता आ भी गए होंगे कि कैसे दस हज़ार रुपये के अंदर जो है वो iPhone 15 प्रो मैक्स कुछ ऐसा चिपका के एक बना के नकली जो है वो ऑफर करेंगे। तो मतलब एक तरफ तो ये काम चलता है, वॉच अल्ट्रा नब्बे हज़ार की एप्पल की वॉच दो हज़ार में डुप्लीकेट मार्केट में, तो और दूसरी तरफ बात करते हैं कि इंडियन जो बने हुए फ़ोन है उनमें क्वालिटी की दिक्कत है। I mean what to say यार, तो it's all just you know kind of jealousy clearly going on online. अगर आप देखोगे इंस्टाग्राम पे इधर उधर कई बार जो है वो ऐसे रैंडम क्लेम्स कर रहे हैं चाइना वाले, तो बचना इनसे, इन पे बिल्कुल बिलीव मत करना। और एक और आई थिंक चीज़ जो शायद एक uh, क्या बोलते हैं उसको क्लियरली पता होनी चाहिए वो ये कि इंडिया में अभी जो फोन्स बन रहे हैं वो 15 और 15 प्लस बन रहे हैं, प्रो और प्रो मैक्स अभी के लिए जो एप्पल का प्रो लाइनअप है वो इंडिया में नहीं बनता है। And that's the reason clearly for the price hike because of you know the duties या द टैक्सेस एंड एवरीथिंग। अगर आप देखोगे तो iPhone 15 और 15 प्लस की जो प्राइस है वो चेंज नहीं हुई है 14 14 प्लस से, तो दैट्स द रीजन बिकॉज ये फोन इंडिया में बने और जो दूसरे वाले फोन है वो बाहर से बन के आते हैं। बट एनीवे आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। एंड यार I think it's time now because देखो जेलसी तो होती है ऑफकोर्स, और इंडिया में जिस हिसाब से हम आगे ग्रो कर रहे हैं in terms of specially technology, मतलब बड़े बड़े ब्रांड्स दुनिया के क्लियरली इंडिया में फोकस कर रहे हैं और इंडिया में you know operate करना चाहते हैं, तो it's clearly a sign of victory मेरे ख्याल से। And it's a proud moment यार, मतलब why not we should celebrate कि एप्पल ये फोन्स इंडिया में बना रहा है और आगे चल के देखते हैं कि और क्या क्या चीज़ें इंडिया में एप्पल बनाता है और बाकी ब्रांड्स बनाते हैं। वैसे आप इसको चारों तरफ फैलाओ वीडियो को, ताकि जो मिस इन्फॉर्मेशन है ये और आगे स्प्रेड ना हो और इंटरनेट की दुनिया पे आप ऐसी किसी फेक खबर का शिकार जो है वो होने से अपने आप को बचा सकते हैं अगर आप थोड़ा सा रिसर्च करें और you know चीज़ों में अगर आप हल्का सा अपना टाइम लगा के देख ले कि जो आप पढ़ रहे हैं क्या वो सही भी है या नहीं। और अगर कभी किसी ऐसे गलत खबर का शिकार बनते हैं या अगर कभी आपको मिलती है मिस इन्फॉर्मेशन, तो you know 1930 is the helpline for you know all things cyber crime. Domain है cyber crime dot G O V dot in, तो आप जाके अपनी कंप्लेंट्स को रजिस्टर कर सकते हैं। खैर मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।